बंदूक की नोक पर राह चलते लोगों से मोबाइल लूटने वाले बबलू घोघा और नीरज बवानिया ऑटो लिफ्टर गैंग के दो बदमाशों को स्पेशल स्टाफ टीम ने एनकाउंटर के बाद गिरफ्तार किया है। बदमाशों की पहचान दिल्ली निवासी ललित उर्फ राहुल जैन व मोहित उर्फ रोहित जैन के रूप में हुई है। दोनों आरोपी सगे भाई हैं। 31 अक्टूबर 2021 शाम 7:45 पर दिल्ली पुलिस कंट्रोल रूम में एक कॉल आई। कॉल करने वाली लड़की थी। कॉलर ने बताया कि वो सड़क पर पैदल अपने फोन पर बात करती जा रही थी, तभी एक बाइक उसके सामने आकर रुकी। बाइक पर दो लड़के सवार थे। उनमें से एक लड़का किसी बहाने से उसके पास आया और गन पॉइंट पर उसका मोबाइल छीनकर दोनों लड़के बाइक पर भाग गए। Sector 23 Dwarka Police व पीसीआर टीम मौके वारदात पर पहुंची। पीड़िता के बयान पर Sector 23 द्वारका में एफआईआर संख्या 443/2021 अंडर सेक्शन 392, 397/34 के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। DCP Dwarka Shankar Choudhary का द्वारका जिले में ऑपरेशन वर्चस्व के तहत क्रिमिनलों को क्लियर मैसेज है कि क्रिमिनलों को किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। क्रिमिनल अपने दिमाग से गलतफहमी निकाल दे कि अपराध करके वो बच जाएंगे। क्राइम को अंजाम देने वाले क्रिमिनल के साथ साथ क्राइम में क्रिमिनल्स की मदद करने वाले किसी को भी किसी भी कीमत पर बख्शा नहीं जाएगा। क्रिमिनलों को जल्द से जल्द गिरफ्तार करने के लिए DCP द्वारका ने तुरंत ही 4 टीमों का गठन किया। जांच टीमों ने सबसे पहले वारदात स्थल के आसपास लगे सभी सीसीटीवी कैमरों को खंगाला, मुखबिरों का जाल फैलाया। सीक्रेट इंफॉर्मेशन और टेक्निकल इनपुट से मिल रही जानकारी के आधार पर सभी सस्पेक्ट स्थानों पर दिन रात छापेमारी की गई। जांच टीमों ने लूटे गए मोबाइल का IMEI number surveillance पर लगा दिया। जानकारी मिली कि लूटे गए मोबाइल फोन में नया सिम कार्ड डालकर कोई फोन का इस्तेमाल कर रहा है। जांच टीमों ने तुरंत ही नए सिम कार्ड के पते पर छापेमारी की तो टीम के हाथ निराशा लगी। पता चला कि डाला गया सिम कार्ड नकली पते पर लिया गया था। क्राइम और क्रिमिनलों पर तुरंत अंकुश लगाने के लिए DCP Dwarka Shankar Choudhary ने स्थानीय पुलिस और अन्य जांच एजेंसियों के बीच ऑपरेशन वर्चस्व के तहत कोऑर्डिनेट बैठाने का सराहनीय प्रयास किया है। परिणाम स्वरूप स्पेशल स्टाफ और साइबर सेल के इंस्पेक्टर नवीन कुमार और इंस्पेक्टर ओपी पनवार के नेतृत्व में ASI Ranjeev Tyagi, Jaiveer, Vijendra Singh, Mahendra, ASI Giriraj, Mukesh, head constable Rajkumar, constable Vipin, Jagdish और मोहित की जॉइंट टीम को टेक्निकल और मैनुअल सर्विलांस की मदद से सफलता हाथ लग गई। जॉइंट टीम को सीक्रेट इनपुट मिला कि मोबाइल लूटने वाले दोनों बदमाश फिर से द्वारका में एक और डकैती डालने की योजना बना रहे हैं और 7 नवंबर 2021 को राधा स्वामी सत्संग के पास आएंगे।
7 नवंबर 2021 सुबह करीब 8 बजे जांच टीमों ने राधा स्वामी सत्संग के पास अपना जाल बिछाया। बाइक पर दो सस्पेक्ट लड़के आते दिखाई दिए। पुलिस टीम ने चेकिंग के लिए रुकने का इशारा किया। पुलिस टीम को देखकर दोनों लड़के बाइक मोड़कर वापस भागने लगे, लेकिन उनकी बाइक फिसल गई और दोनों गिर गए। दोनों ही पैदल भागने लगे। बदमाशों ने भागते समय पुलिस टीम पर फायरिंग कर दी। हालांकि गोलियां बीपी जैकेट के सीने में लगने से दो पुलिसकर्मियों की जान बच गई। पुलिस टीम ने भी आत्मरक्षा में जवाबी कार्रवाई की। जवाबी कार्रवाई में आरोपी राहुल के बाएं घुटने में और आरोपी मोहित के दाहिने घुटने में गोली लगी। एनकाउंटर के बाद दोनों बदमाशों को पुलिस टीम ने दबोच लिया। गिरफ्तार आरोपियों की पहचान 54 वर्षीय ललित उर्फ राहुल जैन व 39 वर्षीय मोहित उर्फ रोहित जैन के रूप में हुई है। दोनों दिल्ली के रहने वाले और सगे भाई हैं। दोनों भाई ड्रग एडिक्टेड और 12वीं पास हैं। दोनों भाई एक साल बाद 22 अक्टूबर को ही जेल से रिहा हुए थे। जेल से आते ही दोनों भाइयों में धड़ाधड़ एक के बाद एक डकैती, स्नैचिंग और चोरी की 9 से भी अधिक वारदातों का अंजाम दे डाला था। दोनों बदमाश भाई ऑटो लिफ्टर बबलू घोघा और नीरज बवानिया गैंग से जुड़े हुए हैं। पूछताछ में यह भी पता चला कि हाल ही में एक्सटॉर्शन के लिए नीरज बवानिया गैंग ने फायरिंग की थी। इसमें इस्तेमाल चोरी की बाइक की व्यवस्था इन दोनों भाइयों ने ही की थी। आरोपियों के पास से एक सोफिस्टिकेटेड पिस्टल, एक देशी कट्टा, 4 जिंदा कारतूस, एक चोरी की बाइक, रोहिणी और जनकपुरी इलाके से लुटे 2 मोबाइल फोन और चोरी के मोबाइल में इस्तेमाल की गया एक सिम कार्ड बरामद हुआ है। Sansani of India network.
Operation वर्चस्व के तहत, जिसमें आदरणीय कमिश्नर साहब का विजन, हम एक स्लोगन और स्ट्रैटेजी जिसका नाम हमने वर्चस्व रखा है, उसको एक एक्शन में बदलने का प्रयास कर रहे हैं। द्वारका जिला पुलिस इसी ऑपरेशन वर्चस्व के तहत इस दिशा में एक जबरदस्त कामयाबी मिली है। पिछले 48 घंटों में हमारे ऑपरेशंस के अलग अलग जो यूनिट्स हैं और उनका कोऑर्डिनेशन करके साइबर सेल और ऑपरेशंस यूनिट की तरफ से इन्होंने 6 डेस्परेट रॉबर्स, स्नैचर्स और ऑटो लिफ्टर्स की जो कैटेगरी है उनको पकड़ा है। इसमें से 2 जो हैं बडिंग क्रिमिनल्स थे। अब मैं आपको बता दूं, एक पहली घटना पे आते हुए जो स्पेशल स्टाफ की बड़ी कामयाबी है जो इंस्पेक्टर नवीन के द्वारा हुई है, वो ये है कि इन्होंने 2 रॉबर्स जिनका नाम ललित और मोहित है, 54 और 39 साल की उम्र है, इन दोनों पर टोटल मिला के 82 मुकदमे हैं जो कि अलग अलग भागों में, अलग अलग जिलों में, दिल्ली के जिलों में इन्होंने किए थे। स्नैचिंग के मुकदमे हैं, रॉबरी के मुकदमे हैं, थेफ्ट के मुकदमे हैं, ऑटो लिफ्टिंग के मुकदमे हैं। इनको हमने घात लगाकर यहाँ पर जो Sector 23 है वहां पर हमने घात लगाया था और हमने इनको रोकने की कोशिश की। स्पेशल स्टाफ के स्टाफ पर जब इन्होंने रोकने से मना कर दिया और जवाबी इन्होंने फायरिंग की तो जवाबी फायरिंग में आत्मरक्षा के लिए इनके दोनों टांगों पे गोली लगी है। ललित को भी गोली लगी है और मोहित को भी गोली लगी है। इनसे जो रिकवरीज अभी तत्काल रूप में हुई हैं वो 2 पिस्टल हैं, 4 लाइव राउंड्स हैं और 4 रॉब्ड मोबाइल्स हैं। Sector 23 के थाने में जिस महिला का इन्होंने गन पॉइंट पे फोन छीना था वो फोन हमने ट्रेस कर लिया है, लेकिन अभी उसकी सिम रिकवर हो गई है, फोन जल्दी ही रिकवर कर लेंगे और इनसे एक स्टोलन मोटरसाइकिल भी रिकवर हुई है। AITS की टीम जो इंस्पेक्टर कमलेश के अंदर काम करती है, उन्होंने 2 बडिंग ऑटो लिफ्टर को पकड़ा है जिसका नाम पवन और आकाश है, थाना दाबरी में इनको पकड़ा है। और अमरीश जो नंदनगरी नॉर्थ ईस्ट डिस्ट्रिक्ट का है, वहां का PC भी है जिसपे 17 मुकदमे हैं, उसको भी पकड़ा है। इन सारे क्रिमिनल्स को पकड़ने से इन्होंने 4 टू व्हीलर्स रिकवर किए हैं। और स्पेशल टास्क की फोर्स जो इंस्पेक्टर पवन के अंदर काम करती है, वो उसने पिछले घटना में जो 2 कार जैकिंग हुई थी 23 तारीख की रात को, उसमें सनी अलियास शूटर पकड़ लिया था जो नंदू गैंग का था। उसमें 3 आरोपी थे, तो दूसरा आरोपी को हमने पकड़ लिया है, उसका नाम पोली अलियास आरिफ है और इससे 6 टू व्हीलर्स हुए हैं। तो इस पूरे 48 घंटे की ऑपरेशन वर्चस्व की कार्रवाई में मैं आपको बता दूं, टोटल हमने 6 क्रिमिनल्स जो बड़े अपराध को अंजाम देने वाले थे, ललित, मोहित, अमरीश, पोली, पवन, आकाश, इनको पकड़ा है। और टोटल रिकवरीज जो है 2 पिस्टल, 4 लाइव राउंड, 4 रॉब्ड मोबाइल्स, 1 सिम, 11 मोटरसाइकिल की हुई है। मैं आपको ये भी बता दूं कि इनकी जो स्पेशल स्टाफ ने पकड़ा है, जो राहुल और मोहित हैं, इनका बेसिक प्लान ये था कि ये अभी जेल से 22 अक्टूबर को बाहर छूट कर आए थे और जेल में ये नीरज बवाना गैंग से मिले थे और इनको बवानिया गैंग से ये निर्देश थे कि तुम जितने भी रॉब्ड मोटरसाइकिल इकट्ठा करो और उसके बाद असले ये प्रोवाइड कराएंगे इनको अलग अलग माध्यमों से। और उसके बाद इनकी जो बेसिक एजेंडा था वो ये था कि अभी त्योहारों का मौसम है और फसल की कटाई हो रही है, तो इस समय जो व्यापारी हैं या जो मोटे किसान हैं उनको ये फायरिंग करके इन सारे चोरी की मोटरसाइकिल से ये फिरौती की रकम वसूलना चाहते थे, एक भय का माहौल क्रिएट कराना चाहते थे। तो हमारी टीम्स ने रिएक्टिव पुलिसिंग की जगह प्रेडिक्टिव पुलिसिंग करके इन सब अपराधियों को पकड़ा है और आने वाले जो अपराध हो सकते थे उन पर दबिश लगाई है, उन पर रोकथाम की है और जो अपराध हो गए थे उन केसेस को वर्कआउट किया है। ये बड़े क्रिमिनल्स हैं और इन बड़े क्रिमिनल्स की गिरफ्तारी से मैं मानता हूं कि द्वारका जिला पुलिस जो ऑपरेशन वर्चस्व लगातार चला रही है, माननीय कमिश्नर साहब के विजन को हर दिन प्रयासरत है कि उसको हम एक्शन में बदलें। उसी दिशा में हमें ये रोज की सफलताएं हैं, मगर ये जो पिछले 48 घंटों में हुआ है इसकी मैं जितनी भी सराहना करूं, जितनी भी प्रशंसा करूं अपने टीम की, वो कम है। धन्यवाद।
क्राइम कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेष में हो सकता है। रहें हर पल चौकस और साथ ही क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए sansani of India YouTube channel को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना न भूलें।